हलो माँ ब्यूटिफल पीपल आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुन्दर सा बॉर्डर डिजाइन आप इस पैटरिन को बॉर्डर में और पूरे कार्डेकन में दोनों में यूज़ कर सकते हैं तो ये बहुत ही इजी और सेंपल है तो ये कुछ ऐसा जिग सेख जैसा आपको दिखाई देगा इसमें हमें मल्टिपल चाहिए थ्री का प्लस टू एक्स्ट्रा स्टिचेज लेंगे केवल टू रोस का ये पैटरन रहेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं डेमेंस्ट्रेशन से टोटल ट्विटी सिक स्टिचेज ले लिए हैं मैंने थ्री के मल्टिपल में 24 और प्लस टू एक्स्ट्रा स्टिचेज हमारे रहेंगे तो आप इसी के अकॉर्णिंग अपने पूरे स्टर या कार्डेगन के लिए डालीजिए फंदे जितने भी आपको रिक्वाइड है रो वन हमारी यहां पर बेस रो रहेगी राइट साइड तो राइट साइड पे हमने बेस रो यानि की पूरे निट करनी है सीधी बना लेनी है इस तरह देखिए हर फंदे को हमने सीधा निट कर लेना है बेस रो में ये वाला पैटरन हम रॉंग साइड से स्टार्ट करेंगे अगर आपकी पहली रो ही रॉंग साइड आती है फंदों के बाद तो वहीं से स्टार्ट कर सकते हैं अदरवाइस आपको बेस रो बनानी होगी सीधी मैं प्रेफर करूंगी आप बेस रो जरूर सीधी बनाएं और उसके बाद ही रॉंग साइड से स्टार्ट करें अगर आप उल्टी भी आ रही तो आप दो रोज बना सकते हैं जैसे फंदों के बाद पहली से लाई अगर उल्टी आ रही है तो एक उल्टा बना लीजे एक पूरी रो और उसके बाद एक सीधी बना कर फिनिश कर लीजे अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं चाहूंगे आप चल्दी से जाके सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें और पहले की भी वीडियो दिखते रहें तो अब आती है हमारी wrong side row 1 तो यहां से हमारा pattern friends begin होगा first हमारा edge stitch है तो slip करेंगे उल्टा ही अब यहां से repeat pattern चलेगा ठीक है तो अब ध्यान दीजेगा एक फंदा छोड़कि अगले फंदे को यानि कि second फंदे को हमने इस तरह से उल्टा बना लेना है ठीक है अब इसे हम ड्रॉप नहीं कर रहे है अब इससे पहले वाला जो है एक फंदा इसको भी उल्टा बना लेंगे इस तरह से यह दोनों उल्टे हो गए अब इन दोनों को एक साथ ड्रॉप कर दीजिए थागा दूसरे तरफ करके एक को हम knit करेंगे यानि कि सीधा बनाएंगे तो यह रिपीट चले का दो उल्टे एक सीधे का फिर सिधान दीजिए दूसरा वाला फंदा हमने पर्ल डाउन करना है उल्टा पहले इस तरह से फिर उसके बाद पहले वाले फंदे को उल्टा बना लेंगे दागा दूसरे तरफ कर लेंगे और सीधा बनाएंगे तो इनी तीन फंदो का रिपीट आपने पूरी की पूरी अपनी रॉंग साइट में रखना है दूसरे वाले को पहले बनाएंगे उल्टा और फिर हम पहले वाले को उल्टा बनाएंगे और एक साथ में ड्रॉप कर देंगे फिर एक फंदा सीधा बनाएं फिदागा अपनी तरफ फिर एक फंदा उल्टा यानि की सेकेंड वाला फिर पहले वाला उल्टा बनाएंगे पॉल डाउन करेंगे फिदागा दूसरी तरफ और एक सीधा तो दो रॉंग स्टिच बनेंगे और एक हमारा निट होगा आपने यही पैटरिन अपने सारे के सारे स्टिचेश में फॉलो कर लेना है एंड तक रॉंग साइड पे प्रिंचे बहुत ही सिंपल डिजाइन है आपको थोड़ा ट्रिकी लग रहा होगा देखने में लेकिन आप बनाएंगे तो बहुत सिंपल है आप इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा फिर लास्के जो दो फंदे परश्चे देखिए तो हमारा बैटरन का ही आगया एज स्टिच जो है हमने उल्टा ही रखना है रॉंग ही बनाएंगे रॉंग साइड पे परल डाउन ही करेंगे फ्रेंज चीक है तो अब हमारे देखिए रॉंग साइड की रो वन हमारी फिनि साइड उल्टा हो गया थागा दूसरी तरफ अब यह दोनों सीधे हैं तो इसमें भी हमने सेकेंड वाले को पहले निट करना है लेकिन बैक साइड से फ्रेंज ठीक है इस तरह से अब से लाई को पीछे की तरफ से सेकेंड वाले को पहले बनाएंगे सीधा ऐसे एक हो गया फिर आगे वाले को आप उपर से ही बना लेंगे ऐसे यह होगे दोनों फंदे अब यह तीन फंदों कारे पीछे लेगा एक उल्टा दो सीधे फिर ध्यान देंगे एक उल्टा फंदा बना लिया फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे दूसरे फंदे को पहले हमने सीधा बनान करेंगे और एक फंद लेगंगे फिदा का दूसरी तरफ दूसरे वाले बंदे को हमने देख जिस करना ही शिदा ध्यान देंगे और करेंगे इट है चल बैक साइट सेही लेंगे ऐसे और अगे वाले को फ्रंड सेही ले लेंगे दोनों सीधे ही लेंगे लेकिन फिर एक रॉंग साइड फिर इन दोनों को बेक साइड से है कि सब्सक्राइब को पहले निट करना है फिर फर्स्ट वार्ले को करना है सीधा निट तो आप यही पैट्रन यही तीन फंदों का रिपीट चलेगा एक उल्टा दो सीदे एक उल्टा दो सीदे यही रिपीट आप पूरे में फॉलो कर लेंगे तो फ्रेंट जैसे आप देख सकते हैं दो ही रो का यह पैटरन है रो वान एंड रो टू तो आप इसी का रिपीट करते जाएंगे जितना भी आपको रिकार्ट है बॉडर आप चाहें मफलर्स शॉल्स हर एक चीज़ में यह पैटरन यूज हो सकता है बहुत ही प्यारा लगेगा बनने के बाद तो यह देख लीजिए यह हो क्या हमारा ठिक है लास्ट का एस्टिच है सीधी तरफ से सीधा ही रखेंगे तो यह हमारा रिपीट हो गया अभी यह कुछ ऐसा साइट सा बहुत ही नीट ही ने क्लीन आता है और स्ट्रेची में यह रहता है तो आप इस पैटरन को जरूर ट्राय कीजिए गा और मुझे जरूर बताइए का कमेंट सेक्षन में आपको यह पैटरन कैसा लगा फ्रेंज इसी तरह के पैटरन सीखने के लिए मेरे चैनल को फामली के मेंबर बन जाएंगे तो फिंस देखना कीजिए और जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा थैंक यू फॉर वाचिंग फिंस थैंक यू